आज हम आचुके यहाँ पर काला घोडा आर्ट फेस्ट्वल देखने के लिए यहाँ पर आने के लिए आपको चत्रपती सिवाजी महाराच टर्मिनल सन्या वहाँ से आपको यहाँ पर दो किलिमेटर यहाँ पर चल के आना पड़ेगा और यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर इसकी इंटरन से काला घोडा आर्ट फेस्ट्वल और यहाँ पर है काला घोडा जिसका स्टैचू जिसका नाम यहाँ पर फेस्ट्वल को भी दिया गया है यहाँ पर खूब सुरत डेकोरेशन वगरा वो सब कुछ करके रखे पहले से ही और गैस आर्ट फेस्टोर के अंदर जाने से पहले आपको यहाँ पर बाइक डेकोरेशन करके रखे भी दिखाए दीगी जिसको मतलब की पूरे सरकुट से यहाँ पर डेकोरेशन करके रखाए और किस यहाँ पर है लोकंड से बाना हुआ जो की हॉर्स का हेड है पुरा मतलब की है यहाँ पर हॉर्स के बार में बहुत इल्लीजेन टाइप है तो अगर कोई यहाँ पर आएगा ना अंदर जाक के मतलब की वीडियो से वगर हम बनाने के लिए मस्त है अब अब यहाँ पर पूरा जो आट फेस्टिवल यह पूरा गूम लिया और यहाँ पर मतलब की वहां से स्टार्ट रहता है और यहाँ पर आने के बाद फिनिश हो जाता है और यहाँ से आपको एक्जिट हो जाएगा और यहां से आपको एक्जिट होने का रास्ता में जाएगा और फिलाल तो यहाँ पर एक्जिट के यहाँ पर खड़ा और काईस यहाँ पर एफ़न रेसिंग कार भी रखी है जो कि आपको मतलब की इतने पास से देखने के मिली के ना मैंने तो सबसे में पहली बार यहाँ इसने पास से रेसिंग कार देखी और आकों के सामने देखने के बाद तो यहाँ अलगी फील करता है मतलब की बूस बंस आते यार मतलब एसे रेसिंग ट्रैक पर भागने वाली गाड़ी ऐसे अगर कभी देखोगे ना यार मैं तो यार टीवी में देखता था बट यार बा तो यहाँ पर फाइनली हो चुका है सब कुछ गुमकर और यहाँ पर तो सारा मतलब की आर्ट के रिलेटिड कल्चर के रिलेटिड और और मतलब की बहुत कुछ डिजाइन्स वगरा बना करके रिल लाइफ में देखोगे नहीं यहाँ पर आकर बहुत बढ़िया रागेगा और यहाँ पर आओगी तो यार दोपेर में आओ क्योंकि दोपेर में कैसे यहाँ पर ज्यादा लोग नहीं रहते मैं तो यहाँ पर च कि मतलब की हर जगह बस रौशने रौशने नजर आ रहे हर जगह आपको अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट स्ट्र नजर आते हुए दिकाई देंगे यहाँ पर काली कारे उसके आगे काला कवा और उसके आगे एफवन एफवन कार जो हैना मुझे सबसे बढ़िया लगी और यहाँ पर आपको वाइट घोड़ा भी मिल जाएगा देख सकते हो यहाँ आप अचुके है आठ फेस्टिवल के दूसरे साइड जहां पर मतलब की मुझे पता भी नहीं था तो यहाँ पर आपको जी एसल्वी एंके 3 रॉकेट भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ प ली और रॉकेट बहर से कुछ ऐसे दिखाई देता है काला गोडा आड फेस्टिवल और बाहर जाने का रस्ता वहां से तो अभी मैं तो वहां से यह पर आ चूका हूँ और यहाँ से स्टेशन को जाने का रसता है तो मिलते जिदा सटेशन को चत्रपती शिवाजी लिए आचुके अपने घर वापस अभी थोड़े फेस्टिवल के बारे में बोल लेते कि अगर आप जाओगे तो यार अपने दोस्तों के साथ जाओगे ना तो अपने आप महुल बन जाता है मैं तो यार फिलाल व्लॉग बनाने गया था जो कि पिछले व्लॉग में आपने देखा होगा मेरा दोस्त जो कि यस उसको कुछ तो काम था तो इसके वज़े से वह नहीं आ पाया वरना तो वह मेरे साथ दि रहता इस वाले व्लॉग को यहां पर ही समाप्त करते हैं वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्रा